साथियों, अब हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। आपसे बता दें सिविल कोर्ट को लेकर, यानी कि कुछ एग्जाम 17 को है और एग्जाम कब होगा, जैसे प्यून वगैरह का हो गया, बहुत सारा पद ऐसा है जिसका एग्जाम डेट नहीं आया है, उस पर चर्चा करेंगे। रमांशु सर मेरे साथ हैं। अब बचे हुए समय में जो 17 तारीख को एग्जाम है, उन अभ्यर्थी को क्या करना चाहिए और अब बचे हुए एग्जाम कब होगा, वैसे अभ्यर्थी क्या करें। सर आपका स्वागत है Exam Tour.
बहुत बहुत धन्यवाद अभिषेक।
सर बहुत समय बाद एक लगातार प्रयास करने के बाद, सिविल कोर्ट पर आवाज उठाने के बाद अभ्यर्थी परेशान हो गए थे कि क्या हम लोग का एग्जाम होगा या नहीं होगा। संख्या बल कभी-कभी खराब हो जाता है, बहुत सारा अभ्यर्थी आवेदन कर दिए थे, वहीं लग रहा था, विद्यार्थी परेशान थे। अंतोगत्वा एग्जाम डेट दे दिया गया, 17 को एग्जाम भी है। लेकिन सर इसमें ऐसे ही विद्यार्थी है जो सिविल कोर्ट का भी आवेदन किए हैं, उसके साथ साथ बीपी बिहार दरोगा का भी आवेदन किए हैं। अभ्यर्थी जो प्रॉपर सिविल कोर्ट वाले हैं उनको क्या करना चाहिए, उनको केवल अब क्या करें, क्योंकि अंतिम समय है, अंतिम एक सप्ताह है।
देखिए अभी जो एग्जाम होने वाला है स्टेनो और रीडर का एग्जाम होने वाला है और ये क्लर्क जो सबसे बड़ी वैकेंसी क्लर्क और प्यून की है उस पर उसका एग्जाम नहीं होगा और सत्रह तारीख को पेपर है ये।
जी। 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 जी।
तो जैसे देखिए जो बिहार दरोगा का पेपर है वो भी सत्रह दिसंबर को है और उसमें लगभग बारह सौ पचहत्तर पोस्ट है।
जी।
तो जो लोग जैसे क्या होता है ना कि जो लोग फिजिकली फिट हैं, जो लोग कई कई बार ऐसा होता है नहीं कुछ नहीं होता तो आदमी दे देता है।
जी। जी।
तो जो फिजिकली फिट हैं, जो जानते हैं कि हमारा फिजिकल आराम से निकल जाएगा, जो जानते हैं कि हम बारह सौ पचहत्तर में क्वालिफाई कर सकते हैं दरोगा में, तो वो जाए, उनको कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये बाकी जो स्टेनो वाला और जो ये रीडर वाला है, इसमें टाइपिंग होगी। तो जिस व्यक्ति की टाइपिंग वगैरह अच्छी है, जिसका शॉर्ट हैंड वगैरह अच्छा है, वो जो है क्या नाम है सिविल कोर्ट के एग्जाम के लिए जाए तो उनके लिए बेहतर होगा, एग्जाम हो जाएंगे। और पंद्रह सोलह का आपको बीपीएससी टीआरई का भी है, तो थोड़ा सा आप लोग ये देख लीजिएगा, कोई भी भावना में बह के कोई एग्जाम मत दीजिएगा। एग्जाम जब भी दीजिएगा तो देखिएगा कौन सा ऐसा एग्जाम है जिसमें हम क्वालिफाई कर सकते हैं और जिसकी आपकी तैयारी अच्छी है और जिसमें कोई बाधा नहीं आ सकती, जिसका सिलेबस आपने पढ़ा है।
जिसका तैयारी जिसका सिलेबस भी आपने पढ़ा।
जैसे मान लीजिए कोई लड़का है दरोगा के देना चाहता, इन फिजिकली फिट नहीं, बहुत मोटा है, नहीं दौड़ पाता है, कूद नहीं पाता है, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी, तो उसमें जाके जबरदस्ती उसको सर खपाने की जरूरत नहीं है। बाद में जब दरोगा की आएगी तो देखेगा।
जी।
इसी तरह अगर किसी लड़के का जो है शॉर्ट हैंड अच्छा नहीं है, टाइपिंग अच्छा नहीं है, तो फिर वो सिविल कोर्ट के लिए नहीं जाके वो दरोगा के लिए कोशिश करेगा। तो इसीलिए आप देख लीजिएगा कि कौन सा आपका बेहतर है, उस हिसाब से आप एग्जाम की तैयारी करिएगा, वही आप एग्जाम दीजिएगा।
सर जिस तरीका से चूंकि बिहार में दो दो एग्जाम टकरा रहा है, बिहार सरकार अभ्यर्थी को चाहते हैं कि रोजगार दें, या जो भी अभ्यर्थी होते हैं जितना भी आवेदन निकलता है वो चाहते हैं जो बेरोजगार होते हैं सब में अब फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो एक साथ दो दो एग्जाम टकरा देना, आयोग और सरकार को ये सब विचार करना चाहिए कि पहले जिसका डेट दिया है एक आध दो दिन इधर उधर कर दें या समय से ले लें, इस सब पर सर कोई कुछ नहीं है।
देखिए दरअसल क्या है ना कि क्या बताया जाए, लोग नौकरी देने के लिए परीक्षा नहीं कराते।
जी। जी।
अगर परीक्षा नौकरी दिलाने के लिए होता ना तो हर साल परीक्षा होती, हर साल वैकेंसी निकलती। ये जो वैकेंसी एक ही महीने में पांच लाख वैकेंसी जो दे के लोग वाहवाही लूट रहे हैं, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, इनको एक नियम बनाना चाहिए। जैसे हर चीज का नियम कानून बन रहा है ना, वैसे इसका भी नियम कानून बनना चाहिए। जैसे पांच साल में एक बार इलेक्शन होता है ना भाई, अब उसी इलेक्शन को हम पंद्रह साल कर दें तो क्या होगा?
जी।
तो जैसे पाँच साल में इलेक्शन बना हुआ है, वैसे ही जो है हर साल वैकेंसी कुछ न कुछ निकाली जानी चाहिए और बच्चों का परीक्षा होना चाहिए। उससे अलग अलग बच्चों को तैयारी करने का मौका मिलता है, बच्चे रेगुलर तैयारी करते रहते हैं और परीक्षा में जो है सफल होते हैं। बहुत लोग का जो है एज क्रॉस नहीं कर पाता है। तो परीक्षा इस हिसाब से होनी चाहिए, लेकिन बहुत सारा प्रशासन, बहुत सारे राजनीतिक दल, वो इससे कोई मतलब नहीं होता। बस परीक्षा हेन तेन हो जाए किसी तरह से और उसका कोई विशेष निगरानी करने वाला भी नहीं। अगर पेपर आउट हुआ और कोई पकड़ लिया गया और जो है सोशल मीडिया और बाकी सारी मीडिया उसको हाईलाइट कर दी तो, तो ठीक है, वरना बहुत सारे ऐसे होते हैं जो दब जाते हैं और सारा का सारा काम हो जाता है।
मतलब एक तरीका से बस है कि हो गया तो कोई हो चलना।
बस उसको देखिए बहुत सारे एग्जाम के डेट पहले से फिक्स थे कि भाई सत्रह को होगा, तो जो बाद में फिक्स किया है उसको तो मना करना चाहिए ना कि क्यों सत्रह को दे रहे हो, क्योंकि बहुत सारे लड़के वही है।
हम्म। हम्म।
यहाँ तो जैसे बिहार में क्या है कि लड़का टेंथ पास करता है तो फॉर्म भरना शुरू कर देता है, तो सरकारी नौकरी करेगा सब फॉर्म भरेगा।
सरकारी ये करेगा जो।
तो बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो टीचर का भी फॉर्म भर रहे हैं, जो दरोगा का भी फॉर्म भरे हैं, जो आपका क्या नाम है सिविल कोर्ट का भी फॉर्म भरे हैं, और साल भर पहले का है वो। एक कोर्ट का अलग एग्जाम है, दरोगा का अलग एग्जाम है, शिक्षा विभाग का अलग एग्जाम है, झारखंड सचिवालय अलग एग्जाम है, मध्य प्रदेश जो है पीसीएस का प्री होने वाला वो अलग एग्जाम है। कई प्रकार के अलग अलग तरह के एग्जाम है, लेकिन कैंडिडेट सब एक ही है। तो ऐसे में सरकार को भी कोशिश करना चाहिए, बोर्ड को भी कोशिश करना चाहिए कि एग्जाम का डेट फिक्स करते समय ये देख ले कि उस दिन कोई और तो एग्जाम नहीं है। अच्छा, एक तो समस्या ये, दूसरी समस्या भी क्या आएगी कि जब इतने सारे बच्चे एक स्थान से दूसरे स्थान जाएंगे तो आने जाने में बहुत सारी समस्याएं होंगी। रेलवे में जाके देखिएगा, पटना जंक्शन पर आप लोग कवर कीजिएगा कि जो है वहां पे पैर रखने की जगह नहीं होगी।
हम्म। हम्म, टीचर भी नहीं लग रहा कोई एग्जाम हो
तिनका टीचर तो वही करना, टीचर जब पंद्रह सोलह को टीचर का है तो बच्चे जब निकलेंगे तो सोलह सत्रह तक डिस्टर्ब रहेगा। उसका दूसरी दिन जो है सत्रह को एग्जाम है तो बहुत सारे लड़के आए जाएंगे तो उनके लिए बहुत डिस्टर्ब रहेगा। तो पूरा रेलवे, पूरा बस, पूरा रोड, होटल सब परेशान हो जाता है। और सबसे ज्यादा नुकसान बच्चों को होता है कि जहां पे एक, हाँ, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने की कीमत दस रुपए लगती है, उस दिन सौ रुपए लेते हैं सब ऑटो वाले।
पांच रुपया लगता है।
जिस होटल का जो है कीमत दो सौ रुपया होना चाहिए, उस दिन वो एक हजार रुपए लेते हैं। तो इससे बहुत सारी समस्याएं होती हैं, लेकिन समस्या का सीधा असर पड़ता है छात्रों पे, इनको कोई ध्यान नहीं देने वाला। तो इस पे जो है सरकार को, प्रशासनिक अधिकारियों को, बोर्ड को ध्यान देना चाहिए कि भाई ये सारी समस्याएं भी हैं, सिर्फ परीक्षा देना ही समस्या नहीं है, परीक्षा में उपस्थिति समस्या नहीं है, ये भी समस्या है बहुत बड़ी बात।
सर जो अभ्यर्थी सिविल कोर्ट का एग्जाम देंगे, अंतिम समय है, अब एक आध सप्ताह समय है, इसमें वो क्या कर ले?
देखिए, इसमें सबसे होता है लास्ट में रिवीजन, केवल रिवीजन।
केवल रिवीजन।
जितना टेस्ट पेपर अपना पास है, रिवीजन है, उसको करते रहो, बाकी कुछ भी नया नहीं पढ़ा जाता है। रिवीजन रखो, दिमाग को कूल रखो, शांत रखो और प्रैक्टिस करते रहो कि उतनी देर में तुम क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे कि नहीं, और ह्यूमन एरर कम से कम। फॉर्म जो है ये नहीं कि एक साथ पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लो तब भरो, करते जाओ, भरते जाओ, करते जाओ, भरते जाओ। और फिर जो भी वहां पे डॉक्यूमेंट्स में सारी चीजें भरी जाती हैं उसको प्रॉपर सही ढंग से भरना, क्योंकि बहुत सारे लड़के जो है फाइनल ईयर से इसीलिए बाहर हो जाते हैं कि वो लोग जो है पूरे डॉक्यूमेंट्स पे या जो क्वेश्चन पेपर होता है या आंसर शीट होता है उस पर सारी चीजें सही से भरते नहीं। वो गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, उसकी प्रैक्टिस होनी बहुत जरूरी है। तो वो कर लीजिए, फिर भगवान मालिक ही है।
भगवान। सर लास्ट प्रश्न है अभ्यर्थी का, जो अभ्यर्थी एग्जाम का डेट दे दिया गया है, क्लर्क का नहीं दिया गया है, प्यून का नहीं दिया है, क्या उम्मीद है
<coughs> नहीं, उनका भी तो डेट आएगा ही डेट, क्योंकि क्या, क्योंकि जो है वो वैकेंसी काफी बड़ी है, तो इसलिए जो है बड़ी वैकेंसी के लिए उसका डेट जरूर आएगा।
आ जाएगा कब तक कोई चांस? जी।
अब डेट का जो है निर्धारण कैसे होता है मतलब खुद नहीं समझ में आ रहा है, तो इन लोगों को डेट का निर्धारण तो करना ही पड़ेगा। लेकिन यही है कि अभी तो मुझे लगता है कि दिसंबर में एग्जाम करा ले रहे हैं ये, तो इसी को थोड़ा सा कंटिन्यू रखेंगे, इसके कुछ दिन बाद ही उसके बारे में सोचेंगे लोग। एग्जाम की डेट तो बाद की चीज है, तो उसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा।
सर, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।